वेलकम बैग दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए नए बैट کے डजाइन लेकर आया हूँ देखिये सवी बैट के डिजाइन अलग-अलग मेट्रियल और अलग-अलग के टेक्रियों के हैं, अलग-अलग टाइप्स के हैं और अलग अलग साइज में हैं आपको इसमें कुईन साइज, किंग साइज, स्टोरेज, विदाउट स्टोरेज और हैडोरिक स्टोरी के साथ बैड के डिजाइन देखने को मिलेंगे आप अपने इंटीरियर के साथ से जो आपका करंट इंटीरियर है जो आपका एस्थेटिक है आपका जो रून का साइस है उसके अकॉर्डिंग अपने दिवाल के कलर के अकॉर्डिंग अपने इसाफ से बैड का डिजाइन चूज कर सकते हैं सभी डिजाइन बहुत ही युनीक है और ट्रेंडिंग है जो कि 2024 और 2025 में काफी ट्रेंड करने वाले हैं तो अगर आप अपने घर के लिए नया बैड देख रहे हैं चूज कर रहे हैं या आप अपने घर का बैड बदलना चाहते हैं या आपने नया घर बनाया है उसके लिए बैड ख्रीद रहे हैं तो इस वीडियो से आप अपने लिए अपने अकोर्डियंग अपने एस्टेटिक के इसाथ से अपने इंटिरियर के इसाथ से और अपनی चॉइस के इसाभ से डिजाइन यूसपने को मिलेंगे और presumably के आंथ तक ज़रूर देख के जाईएगा तो बहुत ही यूनिक कलेक्शन है, इस कलेक्शन से आप अपने लिए, मास्टर वेडूरूम के लिए और अधर्स रूम के लिए, बैड का आइडियाज चूज कर सकते हैं, और अपने इसाब से उसको कस्ट्माइज भी करवा सकते हैं, क्योंकि कई बार क्या होता है कि आपको किसी बैड की हैड बोर्ड अच्छा लगता है और किसी का आपको जो पैरों की साइड वाला होता है जिसको पैंतिया भी बोरते हैं हमारी जो लोकल लेंग्विज में उसके हिसाब से भी उसको भी कस्टमाइज करवा सकते हैं और कई बार कलर आपको पसंद नहीं आता, डिजाइन पसंद आता है, क्योंकि कलर आपके हिसाफ से मैच नहीं करता, तो उससे भी आपको कलर कस्टमाईजेशन करवा सकते हैं। सबी आइडिया बहुत ही यूनीक हैं और इस 2024 में और 2025 में काफी ट्रेंड करने वाले हैं और आप अपने हिसाफ से इन बैड को कस्टमाईज भी करवा सकते हैं। इसमें आपको याद रखने वाली चीज़ होती है कि जब आप बैड खरीदते हों, या खरीद रहे हों, या मांकेट में जब आप विजिट करते हैं या ओनलाइन आप सर्च कर रहे हों, तो आपको कई चीज़ों का ध्यान लखना चाहिए। बैड बनवाते समय ये खरीते समय काफी बातों को ध्यान अधना पड़ता है सबसे पहले कि आपको किस material का बैड खरीदना है और आप ए टाइम के लिए बैड करीद रहे हैं अगर आपको temporary तोर पर बैड करीदना है तो आप किसी भी material का बैड खरीद सकते हैं जो कि आपको मार्केट में 15,000 के से उपर कब किसी भी रेट में आपको मिल सकता है और दूसरी चीज होती है कि अगर आपको लॉव टाइम परपस के लिए यानि 10 से 15 साल के लिए कम से कम बैड खरिदना है तो फिर आपको प्लाइवोड का वैड यूज करना चाहिए वो भी अच्छी क्वालिटी का और उसमें आपको देखना है कि मेटियल किस तरह का यूज किया गया है क्या मेटियल मैनफेक्चर ने लगा है और उसका जो है कितना वारेंटी प्रियर्ड मैनफेक्चर आपको दे रहा है और तीसरी चीज होती है कि आपको बहुती शांदार वैड खरिबना है साती लगसरी लुप के साथ तो वो बैड की costing अलग होती है उसका pricing भी अलग हो जाता है उस बैड की minimum जो cost आती है पचास रियान से अबाओ रहती है और वो upper limit कोई नहीं है उसकी 3-4 लाग, 2 लाग कई किसी भी rate तक जा सकता है डिपेंड करता है आपका budget क्या है और आप किस परपच के हिसाब से बैड खरीद रहे है तो अगर आप master bedroom के लिए बैड खरीद रहे है तो कम से कम आप अच्छी quality का बैड खरीदें जो look wise भी अच्छा हो और metal wise भी दोनों चीज़ों के दोनों ही qualities उसमें fit बैठती हो साथ ही आपके dealer के इसाफ से match करता हुआ हो तो इन चीज़ों का बैड खरीदते समय आपको द्यान लगना चाहिए तो दोस्तों वीडियो के एंड तक जरूर बने रहेगा पूरे बैड देख कर जाईएगा इसमें last में कुछ और शांदार आपको सर्प्राइजिंग बैड के डिजाइन दिक मिलने वाले हैं तो वीडियो के एंड तक बने देगा चैनल नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगी कीजेगा हमें आपके सपूर्ट की बहुत जरूरत होती है आप सपूर्ट करेंगे तो चैनल जरूर हो जाता है तो बहुत स्टगल करनी बढ़ती है वरना चैनल के साथ आप देख पा रहे हैं मैं पिछले एक सार से वीडियो बना रहा हूँ तो जरूर वीडियो के अंट तक बने रहेगा, चैनल को सब्स्टप्राइब कीजगा, वीडियो के जरूर लाइक कीजगा और आपको किस बजट का वैड़ करीद में है वो भी कमेडर में मेंचन कीज़िए अगर आप हमसे बैड़ खरीदना चाहते हैं तो हमारी डिस्क्रेप्शन में आपको डिटेल मिल जाएगी स्क्रीन पे भी हमारा वाटसप नंबर मिल जाएगा आप डिजाइन चूज करके उसकी प्राइज आप हमसे पूछ सकते हैं बाटसप पर तो वीडियो के अंतर जरूर बन रहेगा थैंक्यो फूर वाचिंग गाइज हमारी फैक्टरी सहारनपुर में है और आपको पैन इंडिया डिलीवरी भी मिल जाती है सबस्टारी तर बन लाचिंग एवारी ठीपियो घ्लाइज हो बनीजरे बनें एवारी झाल सकते हैं झाल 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 झाल